Hello students, welcome to Infinity Academy. Once again welcome है आपका यूट्यूब शॉर्ट वीडियोस में। जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बोला था कि मैं विकाट अपरेटस के लिए आपके पास इंफॉर्मेशन लेके आऊँगा, उसी रिस्पेक्ट में आपके पास रहा ये विकाट अपरेटस। इसके बारे में जितनी इन्फॉर्मेशन हो सकती है मैं आप आपको इस शॉर्ट वीडियो में प्रोवाइड करता हूँ। ठीक है, देखिए विकाट अपरेटस का जो आपको फ्रंट व्यू और साइड व्यू दिखता है वो कुछ इस तरीके से आपको दिखता है। फ्रंट व्यू आपको ऐसा दिखेगा, साइड व्यू आपको ऐसा दिखेगा। क्वेश्चन क्या क्या बनते हैं? पहला क्वेश्चन जो आपको इस इस अपरेटस से देखने को मिलता है वो ये है कि ये क्या लगा है, ये मोल्ड लगा है। क्या लगा है? मोल्ड लगा हुआ है। इस मोल्ड में का साइज पूछता है एग्जाम में कि इसकी हाइट कितनी होती है। तो जो ये मोल्ड है इसकी हाइट कितनी है, 40 mm। कितनी है? 40 mm। और इसका जो विड्थ है वो कितना है, वो है 80 mm। पहला क्वेश्चन ये। दूसरा क्वेश्चन जो पूछता है, इसमें जो ये प्लंजर लगा होता है ये क्या होता है, ये पिन सिस्टम होता है। जैसे आ, आपको दिखा ना यहाँ पिन सिस्टम होता है, इस पिन को यहाँ से रिलीज किया जाता है तो ये प्लंजर सीधे मोल्ड में जाके पेनिट्रेट होता है। तो पूछता है ये प्लंजर की पूरी जो लेंथ है वो कितनी है। तो दो क्वेश्चन यहाँ से बनता है, एक प्लंजर का लेंथ कितना होता है 50 mm और प्लंजर का डाया कितना होता है। ठीक है, तो डाया भी आपके आपके पास में दिया है कितना, 10 mm फाइव। तो प्लंजर का लेंथ और प्लंजर का डाया दोनों क्वेश्चन आपको यहाँ से प्रिपेयर करके रखना है। और मोल्ड का कितना होता है वो भी आपको क्या करना है, यहाँ से प्रिपेयर करके रखना है। तो आपको तीन डेटा आपको यहाँ से याद रखने हैं। ठीक है, 40 mm, 80 mm, 50 mm और 10 mm। ठीक है, ये आपका विकाट अपरेटस का पूरा इंफॉर्मेशन है। बाकी का इंफॉर्मेशन क्या है कि इस विकाट विकाट अपरेटस का रिजल्ट क्या है और आपके पास में कौन-कौन सा टेस्ट देता है। ठीक है, तो विकाट अपरेटस जो है वो कौन-कौन सा टेस्ट लगाता है, कंसिस्टेंसी, इनिशियल सेटिंग और फाइनल सेटिंग। जो इसके प्लंजर होते हैं वो हर एक टेस्ट के लिए अलग-अलग यूज किए जाते हैं। ये भी आपका पी वाई क्यू क्वेश्चन है। कौन सा क्वेश्चन है? P Y Q. जैसे कंसिस्टेंसी टेस्ट है तो इसके लिए प्लंजर यूज किया गया, कैसा कैसा यूज किया जाता है, सर्कुलर शेप का यूज किया जाता है। और जो इनिशियल सेटिंग टाइम है इसके लिए कैसा यूज किया जाता है, स्क्वायर नीडल टाइप का यूज किया जाता है। जो फाइनल सेटिंग टाइम है इसके लिए कैसा यूज किया जाता है, एंगुलर कॉलर जैसा यूज किया जाता है। सबका यहाँ पास शेप है, ये कैसा है, सर्कुलर है, ये कैसा है, स्क्वायर है, और ये कैसा है आपके पास में एंगुलर कॉलर जैसा यूज किया जाता है। इसकी इंफॉर्मेशन आपको प्रीवियस शॉर्ट वीडियो में दे दी गई है। ठीक है, अब एक लास्ट क्वेश्चन जो आपको इससे बहुत इंपॉर्टेंट है वो है इसका रिजल्ट। ठीक है, रिजल्ट क्या है? अब जैसे आपको पता है कि अभी मैंने आपको जब आपको ये दिखाया तो इसकी टोटल जो लेंथ है वो कितनी है, 50 mm है। तो इसका रिजल्ट क्या होता है, thirty to thirty five, thirty to thirty five and seven to seven to five, है ना। ये जो होते हैं ये दोनों रिजल्ट हैं फ्रॉम टॉप एंड बॉटम। कहाँ से रिजल्ट है, ये टॉप से है और ये कहाँ से है, बॉटम से रिजल्ट है। कैसे पता लगा सर कि ये कैसे टॉप से है, ये कैसे बॉटम से है? तो इसकी इंफॉर्मेशन ऐसी है कि आप देख रहे हो यहाँ पास रीडिंग लगी हुई है जो जीरो से स्टार्ट है फोर्टी तक या फिफ्टी तक आपको जो दिख रहा है। अब जब आप ये पेनिट्रेट करोगे इसमें तो आपको कुछ ऐसा ये क्या क्या करेगा, रीडिंग देगा। तो जब आप ऊपर से देखोगे तो आपको ऑब्वियस सी बात है बड़ी रीडिंग मिलेगी, जब नीचे से देखोगे तो छोटी रीडिंग मिलेगी। तो ये पूरी इसकी पूरी क्या है, ऐसी ही स्टोरी है, ठीक है। इस शॉर्ट वीडियो में इतनी ही इंफॉर्मेशन। नेक्स्ट शॉर्ट वीडियो मिलते हैं एक दूसरे ऑब्जेक्टिव टॉपिक के साथ में। Thank you so much.